हे हेलो एवरीवन, आप सभी का तहे दिल से आपके अपने official YouTube channel Mohit Srivastava MS पर welcome है गाइस। इस सेशन में हम active passive की आपको शॉर्ट ट्रिक बताने जा रहे हैं जो आपके यूपी टेट और सुपर टेट के लिए रामबाण सिद्ध होगी। दोस्तों बहुत ही जानदार ट्रिक है, समझिएगा कि अगर बी के साथ अगर बी के साथ आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी मिल जाए तो आप उसे क्या कहेंगे, passive कहेंगे। याद रखिएगा, ध्यान से सुनिएगा, बहुत जानदार ट्रिक है। बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हो तो आप उसे क्या कह दीजिएगा, passive कह दीजिएगा। और वर्ब की कोई भी फॉर्म दे रखी हो, वर्ब की कोई भी फॉर्म दे रखी हो और उसके बाद क्या मेंशन हो बेटा, डूअर मेंशन हो, तो ऐसे स्ट्रक्चर को आप क्या कह देना, passive कह देना। उसके बाद तीसरी बात याद रखिएगा, एक्टिव से जब passive बनाया जाता है तो मीनिंग कभी भी चेंज नहीं होता है। तो गाइज एक्टिव से passive जब आप बनाते हैं तो तीन बातों का आप याद रखिएगा। बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हो तो आप उसे passive कह दीजिएगा। इसके अलावा कोई और, कोई और आपको स्ट्रक्चर लगा मिल जाए तो आप उसे क्या कहिएगा, एक्टिव कहिएगा। दूसरी बात, वर्ब की कोई भी फॉर्म दे रखी हो उसके बाद क्या मेंशन हो, डूअर मेंशन हो, तो ऐसे स्ट्रक्चर को आप क्या कह दीजिएगा, passive कह दीजिएगा। उसके बाद एक्टिव से जब passive बनाया जाता है तो मीनिंग कभी भी चेंज नहीं होता है। तो ये एक्टिव से passive बनाने की बहुत ही शॉर्ट ट्रिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, मैंने इसको बहुत शॉर्ट ट्रिक में कवर कर दिया है गाइस। तो ऐसे ही शॉर्ट ट्रिक पाने के लिए हमारे अपने official YouTube channel Mohit Srivastava MS को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.